So, Hey Guys, Assalamualaikum, Welcome back to Mariam Ka Magic, Welcome back to my first इफतार व्लोग of 2023 तो आज है Friday और पहला रोजा भी है, तो इसलिए आज का दिन वैसे ही बहुत ही blessed and special है तो सबसे पहले मम्मी ने जो है ना दाल और चना इन सब को फुला दिया था यहाँ पे मसूर की दाल और मूम की दाल को मिक्स करके फुला दिती ममी पकोड़े के लिए और यह चना दाल है, इसका salad बनेगा चना तो नॉर्मली जो बनता है वो उस तरह से बनेगा इसके साथ ही यहाँ पे मैं eggs जो है उन्हें boiled होने के लिए रख रही हूँ क्यूंकि एक चॉप भी बनेगा और यहाँ पे दाल हमारे सोक हो गया थे तो इसे मैं grind करने वाली हूँ और क्यूंकि हमें पकोड़े में green chili डालनी होती है तो मैं उसे कट करके नहीं डालती हूँ इस तरह से दाल के साथ ही उसे grind कर लेती हूँ कि अथनें आने बहले पे लारे की तो इस प्रोजार घाल के उसके इस डॉसके श्रीख भाजैश तुछल्चीम्ह पहले बिसमिल्ला बोलो, बिसमिल्ला, माशाला, रोजेदार, खाते पीते रोजेदार, तुझी सबसे पहले मैं यहां पे चना बना रहे हूं, चना बनाने की रेसिपी बहुत सिंपल, और मेरे चैनल पे भी है, आप शाबान वाला जो व्लॉग है, मेरा इफतार का रोजा का, तो यहां पे कूकर में डाल बनाई थी, और उसी कूकर में मैं चना भी बना रहे हूं, इसलिए थोड़ा सा आपको मैसी लगता होगा, प्लीज इग्नोर दैट, त्यूंकि मुझे बहुत जल्दी-जल्दी करना था सब कुछ, और यहां पे लास्ट में मैं इसमें टोमेटो जालने के बाद न, इसमें सारे स्पाइसे डाल रही हूँ, जाता कुछ डालती न, रेडशिली पॉड़र मैंने डाला है, इसके बाद सौल्ट एक्वोडिंग तो दा टेस्ट डाली हूँ, इसके बाद जीर पॉडर डाल रही हूँ, मसाला इसमें बहुत कम डालना रहता है और इसमें मैं थोड़ा सा कॉरियंडर लीव और करी पते जो होते हैं उन्हें कट करके डाल दी हूँ बस इतना ही जो है चीज इसमें पड़ता है और जादा कुछ डाला नहीं रहता है इसे अच्छे से मिक्स करने वैसे ब्लेंडिंग का काम जितना भी सब कुछ है उसे मिक्स करने का या फेंटने का काम वो मेरी आज सिस्टर कर रही है तो वो कर देगी मैं इसे बस इस तरह से रख दी थी और यहां पे चिकन पकोड़े की रेसिपी जो है वो बता रही हूं तो चिकन में मैं जिंजर गालिक पेस, जीरा पॉर्डर, नमक, हल्दी पॉर्डर, रेड च प्याज कट करके डाली हूं और ग्रीन चिली चॉपिंग का काम तो बेसिकली मेरी दोनों सिस्टर ही कर रही थी तो वो उसने कट करके दे दिया था और यहां पे मैं चाट मसाला इसमें दो चम्मच डाल रही हूं चाट मसाला से टेस्ट अच्छा आजाता है और इसके बाद इसमें भी धन्या पत्ती और करी पत्ती जो है उसे महीन महीन कट करके डाल दूँगी इसमें और इसके बाद जो है ना इसमें मैं बेसन डाल रही हूं बेसन जो है इतना डालना है कि जिससे इसकी कोटिंग हो जाए बट बहुत जादा थिक कोट नहीं चाहिए रहता है जैस जल्दी जल्दी ड़ल रही थी, इसलिए एसलुए साइट से गिर भी गया, और इसके बाद जीडरा पॉडर और थोड़ी सी गोल की पॉडर इसमें डाली हूँ, साथ ही नमक डाल रही हूँ, तेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डालना है, और थोड़ा सा बेकिंग पॉडर ज इसके लिए आटा जो है उसमें पोस्तो डाली हूँ मैं एक बड़े चमब से उसके बाद इसमें कोरिण सोडा इसमें भी एक दिन पहले ही सारे जार बेख रयाद साथ हमें 2 जैसे दालना रहता है तो बेले कर में थोड़ा मीठा जादा खाते हैं और इसके बाद इसमें थोड़ा साल्ट भी डाल दी हूँ और यहां पे मेरी बहन बहुत ही फास्ट सर्विस करते हुए सारे चीजों को फेट करके रग दी है तो यह है चिकन पकोडे का जो मैरीनेशन है वो है इसके बाद यहां पे गुलगुले का है उसके बाद पेसन है फिर इसके बाद दाल के पकोडे जो बनने है उसे भी उसने अच्छे से फेट के रग दिया है और अब हम लोग जो है इसे बस फ्राई करेंगे थोड़े देर इसे अच्छे से सोक होने के लिए रग देंगे ता काम भी वही करेगी और यहां पे चने की डाल का जो है वहाँ निकाल लिया है इसके साथ ही इसके सैलेड बनने में खीरा टमाटर प्याज घरी मिश धनियापती नीमू यह सब कुछ डालना होता है तो यह सारी चॉपिंग का काम मेरी बहन करेगी अभी इसमें हमने निकाल दिय था और यहां पर यह देखे यह सब कुछ कट कर रेडी हो चुका है बस मिक्स करना है और यहां पर नवाग साहब जो है थोड़े मस्दी के मूड में है मस्क मेलन जो है ममी खरीदी थी तो वो इन्हें दे दी है और यह इसे बॉल समझ करके खेल रहे हैं तो आज पहला दीन है तो टाइम के अकॉर्डिंग कुछ समझ नहीं आ रहा है कि हमें कैसे टाइम सेट करना है खेर यहां पर मेरी जो बहन है वो फ्रूट्स कट कर दी है चोटी वाली बहन और बहुत ही परफेक्शनिस्ट है वो हर चीज़ बहुत परफेक्शन से करती है तो फ्रूट्स को बहु छी अच् neuen fruit salad बनाती है ख़ेर यह तो Simple Walay Fruit Salad वो बना रही है इंशालगि मैं रमजान मे के साथिए करोंगी एक क्रीमी Fruit Salad नो बनाती है और उतना ही लजीज होता है रशाया आपकर साहित वोसjoeप रशूरूर शेयर करोंगी अज तो Simple Walda बन रहा है तो इसके लिए उसने च फ्रूप्टोस होता है जो मीठा होता है तो हम आज डाल दे रहे हैं आगे के टाइम जो है नेक्स डेस में इसे अवाइट करेंगे और फ्रूट्स वैसे सीजनल है तो सारे ही अच्छे थे और इसके बाद यहां पे फ्राई का जो भी चीजें ना उसे फ्राई करने का काम था मुझे थोड़ा सा कुछ काम था मैं लेट हो गई तो मेरी बहन जो है वो शुरू कर दी थी गुलगुले फ्राई करना इसके बाद मैंने आकर के कमान संभाला और मैं ले लेई थी उससे चमच और यहां पे मैं पकोड़े फ्राई कर रही हूँ गुलगुले हमारे लगबग चौप बना रही हूँ 10-12 लोगों का इफ्तार इसलिए बनता है कि Alhamdulillah मेरी फैमली भी बड़ी है और कुछ एक्स्ट्रा लोगों को भी शामिल करते हैं अब मैं बहुत ज्यादा तो मैं बहुत ज्यादा लोगों को शामिल करते हैं और किसे देते हैं यह हमारी जो परसनल जादा हम लोग बना रहे हैं पहला दिन थोड़ा जादा एक्साइटमेंट भी रहता है और और लगता है कि बहुत कुछ खा लेंगे हम लोग फर्स टे खिर यहाँ पे अब मैं चिकन परकॉड़ा जो है इसे फ्राई कर रही हूँ और इसमें थोड़ा जादा टाइम लगत है और बहुत ही बेढ़ी हैक्साइटratos उसने सेट किया था उलमदलिल्ला बहुत अच्छसे वोगया था आललह सबके घर में खैर और शपका रमजान पूरा पूरा रमजान अच्छसे गुजरें और आप सबको रमजान मुबारक हो और दूआ में मुझे याद रखे मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में अल्ला हाफिस